हे दोस्तों, मैं हूं मृदुल और आप सबका स्वागत है hindi blogger यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों ये है एफिलिएट मार्केटिंग वीडियो सीरीज का पार्ट थ्री। दोस्तों इसके पहले भी मैंने ऑलरेडी दो वीडियो बना लिया है इस एफिलिएट मार्केटिंग के ऊपर। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो उनको भी आप ज़रूर देखिए, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों उन वीडियोस के नीचे बहुत सारे लोगों ने कई सारे क्वेश्चन पूछा, तो उन क्वेश्चन के ऊपर बहुत सारे एक्चुअली आंसर होता है जो कि मैं सिर्फ कमेंट पे नहीं बता सकता, जो कि आप लोगों को एक्सप्लेन करके एक्चुअली बताना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं एक QnA Video बनाऊंगा अपकमिंग। तो उसके लिए आपका जो भी क्वेश्चन है तो इन वीडियोस के नीचे आप ज़रूर कमेंट कीजिए, एफिलिएट वीडियोस के नीचे, उसके ऊपर मैं एक dedicated Q and A video बनाऊंगा। तो उनमें से सबसे कॉमन जो वीडियो है वो ये है कि किस तरह से यू एस के अकाउंट बनाना है एफिलिएट मार्केटिंग की। सभी लोग यू एस के अकाउंट बनाना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, अगर आप एफिलिएट के अकाउंट बनाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपके पास एक वेबसाइट होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है तो आप किस तरह से अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। तो आपके पास एक वेबसाइट होना पड़ेगा। तो सबसे पहले इस वीडियो में आपको एक छोटा सा ये वीडियो होगा, बहुत ही शॉर्ट वीडियो होगा, जिस पे मैं आपको बस वेबसाइट के बारे में बताऊंगा, ठीक है, जो कि किस तरह से आपको एक वेबसाइट बनाना है, बिगिनिंग एक वेबसाइट जिसका यूज़ करके हम लोग अप्लाई करेंगे अमेजन एफिलिएट के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले ये बता दूं, वेबसाइट बनाने से पहले हमें चाहिए एक निश, ठीक है ना, क्योंकि हम लोग उस निश के ऊपर डिपेंड करके ही एक डोमेन बाय करेंगे और उसके बाद उसको होस्ट करके एक सिंपल सा वेबसाइट बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको वो वीडियो देखना पड़ेगा जो जिस पर मैंने आपको निश के बारे में एक्सप्लेन किया। तो आपको सबसे पहले एक निश फाइंड करना होगा, आपको देखना होगा कि एक्चुअली हमारे जो कंपटीटर है वो किस तरह से काम कर रहे हैं, वो कौन से निश के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है। तो उनको देख के एनालाइज करके आपको एक टॉपिक फाइंड करना होगा और उसके ऊपर एक डोमेन बाय करना होगा। उसके बाद आपको वेबसाइट बनाना है। तो वेबसाइट बनाने के लिए तो आप सबको पता ही होगा कि हम लोग यहाँ पे वर्डप्रेस का यूज़ करेंगे। तो वर्डप्रेस किस तरह से कनेक्ट करना है डोमेन के साथ और किस तरह से वर्डप्रेस इंस्टॉल करना होता है, ये सब तो बहुत ही बेसिक चीज़ है जो कि मैं इस वीडियो पे वो सब दिखा के आपका टाइम पास नहीं करना चाहता। लेकिन फिर भी अगर आपको ये सब नहीं आता है तो don't worry, उसके ऊपर भी मेरा एक वीडियो है बहुत पहले का, उसका लिंक भी मैं इस डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उन वीडियोस को देख के आप समझ सकते हैं, ठीक है। मैं आप सबको ये सब बेसिक चीज़ें दिखा के आपका टाइम पास नहीं करना चाहता था और मैं चाहता हूँ कि ये एक शॉर्ट वीडियो हो जाए। उसके बाद दोस्तों वेबसाइट के ऊपर और भी कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे एफिलिएट मार्केटिंग में क्या होता है, अगर आप अमेजन के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है, अमेजन या फिर फ्लिपकार्ट, तो यहाँ पे दो टाइप की वेबसाइट हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो वेबसाइट होता है वो है स्टोर वेबसाइट, मतलब एफिलिएट स्टोर वेबसाइट, जहाँ पे हम लोग डायरेक्ट एक स्टोर बना देंगे। जैसे कि आप अमेजन डॉट कॉम पे विजिट करते हैं, अमेजन डॉट इन पे या फिर फ्लिपकार्ट डॉट इन पे विजिट करते हैं, तो आपको एक स्टोर के जैसे मिलता है जहाँ पे आपको हर एक चीज़ प्रोडक्ट मिलेगा, मोबाइल्स या फिर आपको टॉयज़ या फिर कुछ चीज़ें आपको एक स्टोर की तरह मिलेगा और उनके नीचे आपको प्राइसेस मिलता है, ठीक है। तो उसको हम लोग एक स्टोर कह सकते हैं, अमेजन स्टोर। और कुछ वेबसाइट ऐसा भी होता है जहाँ पर आपको रिव्यूज़ वगैरह मिलता है, उस प्रोडक्ट के ऊपर डिटेल में लिखा होता है वो प्रोडक्ट अच्छा है बुरा है, कुछ भी उसके ऊपर पूरा डिस्क्रिप्शन आपको वहाँ पे मिल जाता है। और उसके बाद आपको वहाँ पे रिकमेंड भी मिलता है कि अगर आप बाय करना चाहते हैं तो आप जाइए चेकआउट कीजिए हाँ इस इस प्रोडक्ट को अमेजन डॉट इन पे या फिर फ्लिपकार्ट डॉट इन पे। तो इस तरह की वेबसाइट को कहते हैं एफिलिएट ब्लॉग्स, ठीक है ना। तो ये दोनों अलग अलग टाइप के होते हैं, आपको ये पता होना ज़रूरी है। तो आपको ये चूज़ करना होगा कि आपको स्टोर बनाना है या फिर आपको ब्लॉग्स बनाना है, ठीक है। आपको ये फाइंड कर लेना होगा सबसे पहले ही, क्योंकि स्टोर में क्या होता है दोस्तों, स्टोर में हम लोग कुछ भी नहीं लिखते, ठीक है। नॉर्मली हम लोग स्टोर में हमको कुछ भी नहीं लिखना है। मैं जो आपको सिखाऊंगा अपकमिंग वीडियोस में किस तरह से आपको एफिलिएट स्टोर बनाना है, वहाँ पे आपको कुछ भी नहीं बनाना होगा। आपको बस एक वेबसाइट बनाना होगा वर्डप्रेस में, उसके बाद एक प्लगइन होगा, एक पेड प्लगइन होगा, वो उस प्लगइन का यूज़ करके हम लोग मतलब उस प्लगइन का यूज़ करके हम लोग सिर्फ पाँच मिनट के अंदर ही हम लोग अपनी वेबसाइट को बना सकते हैं एफिलिएट स्टोर को, जहाँ पे हमें कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। हमें अपने प्रोडक्ट को चूज़ नहीं करना है, हमें फ़ोटो नहीं लगाना है, हमें डिस्क्रिप्शन नहीं लिखना है, हमें एस ई ओ भी करने की कोई ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिकली सब कुछ आपकी वेबसाइट में ऐड हो जाएगा, ठीक है, उस प्लगइन की मदद से। लेकिन वो एक पेड प्लगइन होगा और किस तरह से उसको यूज़ करना है मैं वो भी सिखा दूंगा। उसके बाद जो सेकंड टाइप की वेबसाइट होता है एफिलिएट ब्लॉग। एफिलिएट ब्लॉग में दोस्तों आपको खुद से काम करना होगा, आपको खुद से आर्टिकल लिखना होगा, रिव्यूज़ लिखना होगा, आपको कंटेंट क्रिएट करना होगा। तो वो भी मैं अपकमिंग वीडियोस पे सिखा दूंगा। ये जो वीडियो है यहाँ पर मैं बस आपके साथ ये डिस्कस करना चाहता हूँ कि एक्चुअली वेबसाइट की इम्पोर्टेंस क्या होता है और आपको एक वेबसाइट अभी बना लेना है, क्योंकि जो नेक्स्ट वीडियो है किस तरह से आपको यू एस या फिर इंडिया के लिए अप्लाई करना है वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो उसके लिए आपको एक वेबसाइट की ज़रूरत होगा। तो अभी आप एक वेबसाइट बना लीजिए और एक दो दिन के अंदर ही वो वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा यूट्यूब पर, और उसको देख के आप डायरेक्टली अपने लिए एक अपने लिए एक अकाउंट बना सकते हैं अमेजन पे या फिर कहीं पे भी। तो दोस्तों यह है बहुत ही सिंपल सा एक वीडियो, एक शॉर्ट वीडियो जहाँ पर मैं आपको बस ये सब बताना चाहता था और QnA के बारे में भी हम आपको अनाउंस करना चाहता था कि हम लोग एक QnA बनाएंगे एफिलिएट मार्केटिंग के ऊपर। तो आप अपना जो भी क्वेश्चन है वो आप वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूलें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।